Hello friend, Jasbir creation में आप सब बहनों का स्वागत है। आज हम आपके लिए जे बबल्स वाला बॉर्डर लेके आए हैं। जे बबल्स वाला बॉर्डर आप पहले ऐसे बना लीजिए, उसके बाद इसके ऊपर आप कोई भी बॉर्डर बना सकते हैं। ये जो बबल्स वाला बॉर्डर है इसके लिए हमने थर्टी फोर फंदे लिए हैं और इसमें हमने दो दो फंदे एक्स्ट्रा बुने हैं। दो दो फंदे सिंपल बुने हैं, एक पे बबल बनाया है, दो फंदे सिंपल बुने हैं, एक पे बबल बनाया है। इसको बनाने के लिए हमने बीच में दो दो फंदे रखे हैं, लेकिन जो हम और नया आपके लिए आपको बताएंगे उसमें हम तीन तीन फंदे रखेंगे। जैसे हमने दो फंदे बुने सिंपल, उसके बाद एक पे हमने ये बबल बनाया, उसके बाद हम तीन फंदे बुनेंगे, फिर एक बबल बनाएंगे। तो ऐसे हम जो बॉर्डर है ये वाला बॉर्डर बनाने जा रहे हैं। ये जो बबल्स वाला बॉर्डर है इसको आप एक लेस की तरह भी यूज कर सकते हैं। अगर हम इन फंदों को बंद कर देंगे तो एक लेस बनकर रेडी हो जाएगी। तो जिसको आप अगर स्वेटर कार्डिगन बच्चे का बन गया है उसके बाद भी आप उसको उसके साथ अटैच कर सकते हैं। तो इसलिए बहुत सुंदर लगता है बॉर्डर। तो इसको आज हम बनाने जा रहे हैं। हम फिर थर्टी फोर ही फंदे डालेंगे, फिर उसमें देखेंगे कि हमने हमारे बबल्स कितने आएंगे। तो चलिए फ्रेंड, इसको बनाना हम सीखते हैं। पहले हम फंदे डाल लेते हैं थर्टी फोर। जी देखिए फ्रेंड, हम सिंपल फंदे डाल लेंगे सिलाई पे, ऐसे थ्रेड लेके फिर ऐसे और फिर ऊपर से ऐसे निकाल देंगे। तो सिंपल फंदे हम डालेंगे पूरे थर्टी फोर फंदे डालकर हम आपको दिखाएंगे। ये सिंपल जो हम फंदे डाल रहे हैं इसकी वीडियो हम अपने चैनल पे ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने देखना हो तो वहां जाकर आप देख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, हमने इसमें इतने थर्टी फोर, थर्टी थ्री ऐसे फंदे डाल लेने हैं। आपने आपने क्या करना है, जो फर्स्ट सिलाई है उसी में डिज़ाइन आएगा, जो बबल्स बने हैं फर्स्ट सिलाई में ही बनेंगे। तो हमने क्या करना है, एक सीधा फंदा बुनना है, फिर दूसरा सीधा फंदा, दो सीधे फंदे बुनने के बाद हमने जो तीसरा फंदा है उसके बैक में जाकर ऐसे एक बार फंदा निकालना है, थ्रेड आगे करना है, फिर दूसरी बार बुनना है, थ्रेड आगे करना है। तो हमारे तीन फंदे हो गए। फिर थ्रेड आगे करना है चार और एक बार और बुनना है पाँच। तो हम हमने पांच फंदे एक थ्रेड में से निकाल लिए।
अब दोबारा आपको निकाल के दिखाते हैं। एक हमारा फंदा है, उसके बैक में गए और एक बार, दो बार, तीन, चार और पाँच, पाँच फंदे हमने निकाल लिए। अब हम इन पांच फंदों को वापस ले आएंगे ऐसे उल्टी साइड, उल्टी साइड लाकर हम इसको बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार और पाँच। पांच फंदे हमने बुन लिए। दो सिलाई बन गई हमारी, एक सीधी और एक उल्टी। अब हम इन्हीं फंदों को, इन्हीं पांच फंदों को छः बार बुनेंगे। दो बार बुन लिया है, चार बार और बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार और पाँच। तो हमारे कितने फन, कितनी सिलाई होगी? तीन। अब हमारी फोर्थ सिलाई है, वापस आ जाएंगे और फोर्थ सिलाई बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। उन्हीं पांच फंदों को हमने बुना है। फिर हम फोर्थ सिलाई बुनेंगे, फोर्थ बुनिए, फिफ्थ बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार और पाँच। ऐसे पांच सिलाई बुन ली, पांच फंदे बुन लिए और पांच सिलाई बुन ली। अब हमारी सिक्स सिलाई है उल्टी, तो उल्टी सिलाई हम बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार और पाँच। पांचों फंदे हमने फिर बुन लिए और बबल हमारा रेडी है। हम राइट साइड में देखेंगे, ये देखिए हमारा बबल्स बन गया है। अब हम जो ये हमारा फंदा फर्स्ट वाला है इसके ऊपर से ये चार फंदे टपाएंगे। एक, एक फंदा टपाया, ये देखिए, फिर दो, तीन और चार। ये देखिए चार फंदे हमने टपा लिए हैं। बबल हमारा रेडी हो गया है। अब इस फंदे को इधर ले आएंगे। इसके बाद हम तीन फंदे बुनेंगे। एक, दो और तीन। तीन फंदे बुन लिए। अब फोर्थ जो फंदा है उसमें हम बबल बनाएंगे। इसमें इस फंदे को ऐसे पीछे को बुनेंगे।
सिलाई डाल के एक बार थ्रेड आगे करेंगे, उसी में से दो बार थ्रेड आगे करेंगे, उसी में से तीन बार। थोड़ा लूज़ बुनना है इसको। तो एक फंदे से पांच फंदे निकाले। इस पांच फंदों को हमने छः बार बुनना है। एक बार तो बुन लिया है, पांच बार और बुनना है। तो सेकंड बार जब बुनेंगे तो उल्टी सिलाई आएगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर हम सीधी सिलाई डालेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर उल्टी सिलाई बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर सीधी सिलाई बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार और पाँच। पाँच पाँच सिलाइयाँ बनाई तो ऐसा बबल बना है। अब हम लास्ट वाली सिक्स सिलाई बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो छः सिलाइयाँ बन गई। छः सिलाइयों के बाद हम राइट साइड में आ जाएंगे। अब राइट साइड में देखिए क्या करना है। इसी फंदे को फर्स्ट वाले फंदे के ऊपर से इसको टपाना है। एक, एक बार टपाया, दो, तीन और चौथा फंदा भी टपा देना है, जो हमने पांच फंदे बुने। थोड़ा सा इसको खींच लेना है और इस सिलाई पे ले आना है। तो ये देखिए हमारे दो बबल बनकर रेडी हैं। इसकी लेस जैसे क्रोशिए से बनाते हैं वैसे ये बनना शुरू हो गया है। इसके आगे इसको खींच के रखना है थोड़ा सा थ्रेड को। इसके आगे हमने तीन फंदे बुनने हैं, एक, दो और तीन। ऐसे ऐसे जब हम तीन फंदे बुनेंगे तो हमारा बबल रेडी हो जाएगा। अब इसके बाद हम तीन फंदे बुनने के बाद फिर इस फंदे में हम पांच फंदे निकालेंगे। एक, दो, थ्रेड आगे किया, तीन। तीन बार एक फंदे में से बुना तो हमारे कितने फंदे हो गए? पाँच। पांच फंदों को अब हमने छः बार बुनना है। एक बार और बुन के दिखाते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर दोबारा इसको बुनना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे बुन लिए।
पाँच। इसको हमने सिक्स बार बुनना है। ये हमारा फोर्थ बार है। दो, तीन, चार, पाँच, छः। हाँ, पाँच फंदे हैं हमारे। ये देखिए हमने छः बार बुन लिया है। अब इस फंदे के ऊपर से चार फंदे टपाएंगे। एक, दो, तीन और चार। चार फंदे टपा दिए। ये देखिए चार फंदे टपाने के बाद इस फंदे को इधर ले आना है अपनी तरफ, तो हमारा एक बबल और बन गया। ऐसे ही हमने पूरे बबल बनाते जाना है। अब हमने फिर तीन फंदे बुनने हैं। एक, दो, बीच में जो हमने खाली बुनने हैं तीन। तीन फंदे बुनकर अब इस फंदे में पीछे की तरफ से पांच फंदे निकालने हैं। एक, थोड़ा सा ढीला निकालना है फंदा, दो और तीन। तीन बार उसी फंदे में से थ्रेड आगे करके बुना तो हमारे पांच फंदे हो गए। अब पांच फंदों को हम छः बार बुनेंगे। ये देखिए इसको भी हमने छः बार बुन लिया है। अब इस फंदे से हमने चार फंदे टपाने हैं। दो, तीन, चार। चार फंदे टपा दिए, ऐसे बनेगा टपाने के बाद। फिर इसको इधर ले आए, ले आए, बबल बन गया। अब हम आगे के तीन फंदे बुनेंगे। एक, दो, तीन। अगर आपके बबल और बड़े चाहिए तो आप इसको आठ बार भी बुन सकते हैं, दस बार भी बुन सकते हैं। जो हमने छः बार बुना है आप आठ बार, दस बार बुन सकते हैं। बबल बड़े बड़े बनेंगे। तो ऐसे ही ये पूरे बबल हम अब आगे बनाएंगे तीन तीन फंदों का गैप देकर। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने थर्टी फोर फंदे डाले हैं और लास्ट में हम दो फंदे रखेंगे। एक फंदा हमने बढ़ा लिया है तो हम लास्ट में दो फंदे सिंपल रखेंगे। ऐसे दो फंदे हमने फर्स्ट में सिंपल रखे हैं। अब हमने थर्टी फाइव फंदों पे इन बॉर्डर को बनाया है तो हमारे कितने बबल्स बने हैं वो आप देख सकते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। आठ बबल हमारे बनकर रेडी हैं। बीच में तीन तीन फंदे हैं। अब जब हम आप ये हमारा जो बबल वाला डिज़ाइन है ना, ये बनकर बिल्कुल रेडी है। अगर आपने ऐसा ही बॉर्डर बनाना है तो आप पहले बबल्स बनाइए, उसके बाद इसके ऊपर आप बॉर्डर बना सकते हैं। सीधा उल्टा बनाइए, उल्टे उल्टी लाइनें बनाइए, चाहे जैसे सीधी सीधी लाइनें बनाएंगे तो जहाँ उल्टी उल्टी लाइनें बनकर आएंगी। बॉर्डर आप कोई सा भी बना सकते हैं। ये बबल्स का मतलब ये है कि एक लैस बन जाती है। जैसे हमने बेबी स्वेटर बनाना है, बेबी फ्रॉक बनानी है, तो उसके नीचे हम इन बबल्स को डाल सकते हैं। जब ये बबल्स बन जाएंगे, अगर आपने स्वेटर बना लिया है, आपने फ्रॉक बना ली है, उसके बाद भी आप इसको बनाकर, अब इसको हम बाइंड करेंगे ना, दो का एक, दो का एक, दो का एक करके बाइंड करेंगे, तो इस पीस को आप सुई की हेल्प से वहाँ बॉर्डर के साथ लगा सकते हैं। इसको बटन पट्टी के साथ भी लगाया जा सकता है। तो ये बनकर ना कुछ ऐसी दिखेगी। आप देख सकते हैं कितने सुंदर बबल हैं। ऐसे ही आपने बनाने हैं और अपने प्रोजेक्ट पे लगाने हैं। अगर आपको ये अच्छे लगे हों तो हमें सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.